चलो बच्चा continuity पर क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है हम लोग को, ठीक है? तो continuity पर क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है तो पहला नंबर क्वेश्चन लिखो, बोले। आ, जैसे लिखो तो F x equal to question है f x equal to sine three x by x, f x equal to sine three x by x, यहाँ लिखा हुआ है when x not equal to zero, और फिर यहाँ पर one when x equal to zero, ठीक है। Discuss the continuity at x equal to zero, मतलब इस फंक्शन का continuity मतलब डिस्कस करना है x इक्वल टू जीरो पर, ठीक है। X इक्वल टू जीरो पर ये चेक करना है कि कंटिन्यूअस है कि नहीं है, ठीक है। तो कंटिन्यूअस होने के लिए चाहे नहीं होने के लिए हम लोग को क्या चेक करना पड़ता है बच्चा लोग, L H L, R H L और एफ ए। अगर तीनों इक्वल आ गया तो बोलते हैं कंटिन्यूअस है, अगर नहीं इक्वल आया तो कंटिन्यू डिसकंटिन्यूअस है। तो चलो हम लोग कंटिन्यूअस चेक करने के लिए सबसे पहले क्या निकालेंगे, एल एच एल। क्या निकालेंगे, एल एच एल। तो चलो निकालते हैं left hand limit L H L. तो हम लोग लिखेंगे लिमिट एक्स टेंड्स टू, किस पर निकालना है, जीरो पर। तो लिमिट एक्स टेंड्स टू क्या लिखेंगे, zero minus. Limit x tends to zero minus, और जीरो माइनस यहाँ पर क्या लिख दे, एफ एक्स, बोलो साहब। तो यहाँ पर लिख दे रहा है limit x tends to zero minus. अब बताओ जीरो माइनस का मतलब क्या हुआ, एक्स का वैल्यू जीरो से जस्ट छोटा। X tends to zero minus का मतलब क्या हुआ कि एक्स का वैल्यू जीरो से जस्ट छोटा। कौन बता रहा है, ऊपर वाला बता रहा है ना। X not equal to zero है, इसका मतलब एक्स का वैल्यू जीरो से बड़ा भी हो सकता है, जीरो से छोटा भी हो सकता है। तो कहने का मतलब यही है कि हम लोग कौन सा फंक्शन यूज करेंगे, पहला वाला, यानी कौन, sine three x by x हो गया ना। अब इसको बनाना है तो हम क्या पुट करते हैं जी, put x equal to zero minus है तो zero minus h as x tends to zero then h tends to zero. अब क्या रखें यहाँ पर, limit h tends to zero. अब एक्स नहीं, अब एच वाला लिखेंगे, limit h tends to zero. और यहाँ पर देखो साइन थ्री, या एक्स के जगह पर कितना लिख दें, जीरो माइनस एच। अब बाई एक्स है तो एक्स के जगह पर जीरो माइनस एच, तो ये आ गया limit h tends to zero, ठीक है। और बात यहाँ देखो, अब यहाँ पर साइन Zero minus h minus h, तो three into minus h minus three h हो जाएगा। अब भाई नीचे कितना है? माइनस एच। नहीं समझा सब बात, समझ में आ गया ना? अच्छा अब बताओ, यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं इसके बाद से limit h tends to zero लिखेंगे, और साइन माइनस थीटा क्या होता है? Minus sine theta. Sine minus theta क्या होता है? Minus sine theta. तो साइन माइनस थ्री एच क्या हो जाएगा? Sine minus three h minus sine three h. Trigo का फॉर्मूला होता है, ये बताया ना जी। साइन माइनस थीटा क्या होता है? Minus sine theta. Sine minus theta क्या होता है जी? Minus sine theta. तो so sine minus three h को माइनस साइन थ्री एच लिख सकते हैं, लिख सकते हैं। आई माइनस माइनस क्या हो जाएगा? प्लस हो जाएगा। तो ये लिख देंगे limit h tends to zero. अब क्या बच गया? Sine three h by h. कोई दिक्कत है तो बोलो। Sine three h by h लिख दिए। अब क्या है, थोड़ा सा सुनो तुम लोग। अब ये लिमिट का फॉर्मूला है एक, ट्रिगोनोमेट्रिक लिमिट आगे हम वीडियो डालेंगे तो देख लेना सब। Limit x tends to zero sine x by x का वैल्यू वन होता है। Limit x tends to zero sine x by x का वैल्यू कितना होता है बच्चा लोग? वन होता है। सुना सब बात, याद रखना। ये ट्रिगोनोमेट्रिक लिमिट का वीडियो डालने वाले हैं, ठीक है। लिमिट में हम रेशनलाइजेशन मेथड तक पढ़ा दिए थे शायद, उसमें वीडियो में नहीं बता दिए थे लिमिट में, ठीक है, वीडियो डाल दिया तो उसमें आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद अब हम लोग वहीं पढ़ेंगे ट्रिगोनोमेट्रिक लिमिट। तो ट्रिगोनोमेट्रिक लिमिट पढ़ाएँगे ना तो उसमें बताएँगे कि limit x tends to zero sine x by x का वैल्यू क्या होता है? वन होता है। लेकिन भाई एक्स रेडियन में होना चाहिए, किसमें होना चाहिए? रेडियन में। हाँ, यहाँ एक्स है तो यहाँ एक्स होना चाहिए तभी वन होता है, नहीं तो नहीं होता है। तो अगर हम इसको यहाँ बनाए तो यहाँ लिखे हैं limit h tends to zero sine three h by कितना एच है, बोलो सब, sine three h by h. तो इसको लिखेंगे limit h tends to zero sine three h. आ देखो यहाँ पर थ्री एच है तो नीचे थ्री एच होना चाहिए, जैसे यहाँ पर फॉर्मूला में है limit x tends to zero sine x by x है, यहाँ एक्स है तो एक्स है, तो जब थ्री एच है तो नीचे थ्री एच होना चाहिए, तो थ्री एच नहीं ना है तो क्या करेंगे, यहाँ एच है तो थ्री से एक बार नीचे डिवाइड करो, एक बार मल्टीप्लाई करो, तो अब नहीं three h by three h नहीं हो गया क्या, नहीं आया समझ में। तो इसका वैल्यू कितना वन, उसके अकॉर्डिंग इसका वैल्यू कितना वन, तो वन इंटू थ्री। समझ में आया, कोई दिक्कत? तो यहाँ सीधे दिख रहा है, यहाँ लिख सकते हैं at x equal to zero पर देखो तो अब एक्स इक्वल टू जीरो पर एफ ऑफ जीरो कितना one, x equal to zero, f of zero कितना वन दिया है। तो यहाँ एल एच एल इक्वल है क्या इसके, L H L not equal to f of zero. क्या है जी, क्योंकि इसका वैल्यू कितना आया है थ्री, एल एच एल का वैल्यू थ्री लेकिन एफ ऑफ जीरो का वैल्यू वन इक्वल है तो आर एच एल निकालने का इसमें आवश्यकता नहीं पड़ा, नहीं समझा सब कि एल एच एल यहाँ एफ ऑफ जीरो के इक्वल नहीं है, L H L R H L भी थ्री आएगा, आर एच एल भी कितना आएगा, थ्री ही आएगा, ऐसा नहीं है। तो एल एच एल और आर एच एल इक्वल है, थ्री आएगा, लेकिन एफ ऑफ जीरो वन है, गिवन है, एफ ऑफ जीरो कितना है, वन है। तो यहाँ एल एच एल और आर एच एल का वैल्यू अगर देखा जाए इक्वल है three, L H L R H L निकालोगे तो थ्री ही आएगा, लेकिन एफ ऑफ जीरो के इक्वल नहीं आएगा। समझ में आया? इसलिए हम इसको क्या बोलेंगे, बंद करो उसको, कंटिन्यूअस बोलेंगे नहीं। क्यों कंटिन्यूअस नहीं होगा? क्योंकि L H L R H L equal आएगा लेकिन एफ ऑफ जीरो के इक्वल नहीं है, इसलिए कंटिन्यूअस नहीं है। समझ में आया बात? नहीं समझा सब, कोई दिक्कत? बंद करो उसको। अरे उन, विवेक बार बार फोन किया कि सर क्लास आएंगे, नहीं आया सब, कि क्लास खुला है, बारिश हो रहा था तो क्लास खुला है, तो बोले खुला है, हैं आया सब तो क्लास नहीं आया, हैं छोड़ो हटाओ। तो ये समझ में आया कि नहीं बताओ, कोई दिक्कत? तो एल एच एल वाला हो गया ना। अच्छा रुको ना, टाइम देंगे लिखने के लिए, पहले समझ लो मेरा बात, ये क्लियर हो गया कि नहीं? अगर आर एच एल निकालेंगे, आर एच एल, तो आर एच एल में क्या करते हैं हम, एल एच एल वाला हो गया तो यहाँ पर प्लस करते zero plus zero plus zero plus H, यहाँ zero plus H zero plus H, तो फिर ये प्लस हो जाता, फिर वहीं आता, तो एल एच एल और आर एच एल का वैल्यू दोनों में क्या आता, सेम आता। समझ में आया कि नहीं? लेकिन यहाँ आर एच एल निकालने का आवश्यकता पड़ेगा, एक एक उससे पता चल गया एल एच एल से, एल एच एल और एफ ऑफ जीरो का वैल्यू इक्वल नहीं है, इसलिए कंटिन्यूअस नहीं है। तो डिस्कस नहीं कर लिए, कोई दिक्कत? समझ में आ गया? देखो बच्चा लोग, ये देखो इसमें क्या होता है ना, सीबीएसई में क्वेश्चन इससे आता है, ठीक है, बिहार बोर्ड में भी आता है, लेकिन बिहार बोर्ड में प्रत्येक साल नहीं पूछा गया है, प्रत्येक साल नहीं पूछा गया है क्वेश्चन सीबीएसई में, लेकिन प्रत्येक साल आता है क्वेश्चन continuity से, ठीक है। और तो ये पहला क्वेश्चन हुआ आज का, ठीक है। आर एच एल निकालना चाहते हो तो निकाल सकते हो। आगे बढ़े ना दूसरा क्वेश्चन, चलो लिखने का टाइम देंगे। देखो दूसरा क्वेश्चन हम लोग करते हैं, ऐसा ही आता है। <laughs> बिहार बोर्ड में मतलब प्रत्येक साल नहीं पूछा जाता है, प्रत्येक साल मतलब नहीं होता है, जैसे दो साल पर दे दिया एक बार क्वेश्चन, तीन साल पर दे दिया, तो ऐसे दिया जाता है। इस बार कहाँ था continuity का क्वेश्चन, नहीं था, इस बार तो दिया ही नहीं था। वो पते नहीं चलता है कि कौन, कौन किस चैप्टर से कितना दे देगा, सब कोनो ठीक नहीं है। लिखा रहता है लेकिन कि हम मैट्रिसेस डिटर्मिनेंट इतना मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा, लेकिन पता चलता है कि वेक्टर थ्री डी सत्रह ही नंबर का क्वेश्चन होता है, पूछा पता चलता है कि चालीस नंबर सेट कर देता है सब vector three D. Determinant matrices, determinant matrices तेरह नंबर का होता है, और दे देता है सब पच्चीस नंबर, नहीं होता है। तो इस टाइप का डबल डबल ऑप्शन करके दे देता है सब, तो ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आ जाता है। आज जिस चैप्टर से देना चाहिए उस चैप्टर से देवे नहीं करता है लोग। चलो हटा, बहुत तेज है बिहार बोर्ड वाला लोग। लिखो नेक्स्ट, दूसरा क्वेश्चन लिखेगा सबका, हैं? हाँ जीरो पे continuity चेक करना था। अब की बार वाला भी क्वेश्चन देखो, दूसरा क्वेश्चन है f x equal to, continuity check करना है, ठीक है। यहाँ पर है वन माइनस कॉस एक्स अब बाई एक्स स्क्वायर, ये दिया है x not equal to zero पे। और यहाँ पर दिया हुआ है एक और है एक्स इक्वल टू जीरो पर दिया है one, x equal to zero पर कितना दिया है वन। तो हम लोग एल एच एल निकालेंगे, बोलो साहब क्या निकालेंगे जी, एल एच एल निकालेंगे। अब निकाल के देखते हैं क्या, तो निकालो, अगर निकालते हैं एल एच एल, अब बोल रहा है continuity चेक करना, तो पहले एल एच एल निकाल लो, ठीक है। तो एल एच एल निकालते हैं, चलो आ, जीरो पर तो वन दिया है, तो एल एच एल निकाल के देखते हैं कितना आ रहा है। तो चलो बच्चा लोग एल एच एल बात करते हैं, निकालते हैं एल एच एल। तो क्या लिखेंगे, limit x tends to zero पर निकालना है, जीरो माइनस, और यहाँ पर लिख दिए एफ एक्स। देखो L H L limit x tends to क्या लिखेंगे, जीरो माइनस, तो zero x tends to zero minus का मतलब क्या, एक्स का वैल्यू जीरो से जस्ट छोटा, एक्स का वैल्यू जीरो से छोटा, तो कौन सा फंक्शन यूज करें बताओ, ऊपर वाला। तो लिमिट एक्स टेंड्स टू क्या लिखेंगे, जीरो माइनस, और एफ एक्स के जगह पर क्या यूज करेंगे, one minus cos x by x square use करेंगे ना जी। तो ये हम लोग लिख लिए। तो अब क्या करेंगे, यहाँ पर limit x tends to zero, यहाँ पर एक्स स्क्वायर लिख लिए। तो एक्चुअली इसमें अगर देखा जाए, अब बनाना है तो तुम वही ना लिखोगे, जीरो माइनस है तो क्या लिखोगे, put x equal to, x equal to क्या, zero minus h as x tends to zero then h tends to zero. तो चलो लिख दो, तो ये हो गया लिमिट एच टेंड्स टू, अब क्या लिखेंगे जीरो, अब एक्स नहीं, अब क्या लिखेंगे limit h tends to zero, अब वन माइनस कॉस एक्स के जगह पर क्या लिखेंगे जीरो माइनस एच, अब भाई एक्स के जगह पर जीरो माइनस एच, स्क्वायर है तो स्क्वायर दे दो, बोलो साहब। तो ये लिख दो limit h tends to zero one minus cos zero minus h minus h, तो कॉस माइनस एच क्या होता है, cos h, cos minus theta क्या होता है बच्चा लोग, कॉस माइनस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा, याद रहेगा। तो कॉस माइनस एच क्या हो जाएगा, कॉस एच, फिर वही बात माइनस कॉस एच गधा।
बोले हैं कॉस माइनस थीटा का फॉर्मूला क्या होता है? Cos theta. Cos minus theta का फॉर्मूला कॉस थीटा। तो कॉस माइनस एच क्या होगा? Cos h. Cos minus theta cos theta, cos minus h cos h. समझ में आया? तो यहाँ ज़ीरो माइनस एच क्या होगा? Minus h. Zero minus h minus h, तो cos minus h cos h. तो यहाँ लिख दो क्या? Cos h. और ज़ीरो माइनस एच क्या? माइनस एच, माइनस एच का स्क्वायर प्लस एच स्क्वायर। नहीं समझ में आया? आया कि नहीं बताओ, कोई दिक्कत? अच्छा देखो अब क्या होगा, यहाँ से limit h tends to zero आ वन माइनस कॉस एच है, वन माइनस कॉस एच, तो वन माइनस कॉस एच को क्या लिख दोगे? Two sine square h by two. Formula होता है बच्चा लोग। अब भाई नीचे कितना है? एच स्क्वायर। अभी नहीं पता कि फॉर्मूला नहीं पता है ना, नहीं डूब मरो तुम लोग तो पढ़ाई के नाम पर। तो देखो वन माइनस कॉस एक्स का फॉर्मूला कितना होता है बच्चा लोग? Two sine square x by two, यही फॉर्मूला होता है, याद रखिएगा। तो वन माइनस कॉस एच के जगह पर क्या लिख देंगे? Two one minus cos h की जगह पर two sine square h by two हो गया। अच्छा देखो अब इसको लिखेंगे हम लोग limit h tends to zero. देखो अब टू है तो टू लिख दो, और sine square h by two है ना जी, क्या है? Sine square h by two. तो sine square h by two को अगर हम लिख दें साइन एच बाई टू का होल स्क्वायर अब बाई एच स्क्वायर, तो तुम लोग के घर से कुछ जा रहा है क्या? नहीं जा रहा है तो लिखते जाओ ना, limit h tends to zero है ना जी। अच्छा यहाँ पर टू है तो टू लिखो। अच्छा साइन एच बाई टू का होल स्क्वायर, तो इसको हम लोग लिख देते हैं साइन एच बाई टू अब बाई एच का होल स्क्वायर नहीं लिख सकते हैं? क्या लिख सकते हैं बच्चा लोग? Because जी दोनों पर स्क्वायर है तो sine h by two by h का होल स्क्वायर कर सकते हैं। तो फिर इसके बाद क्या कर सकते हैं देखो तो, तो यहां लिखेंगे limit h tends to zero. अच्छा एक और बात यहां से तुम लोग थोड़ा सा ध्यान से समझो, हम बताए हैं यहाँ पर limit h tends to zero लिख देते हैं, टू है तो टू लिख देते हैं, साइन एच बाई टू है यहाँ पर, है ना जी, और नीचे एच है बताओ, तो नीचे एच है तो हम अभी फॉर्मूला में बताए हैं, लिमिट वाला फॉर्मूला लिख रहे थे कि limit x tends to zero sine x by x का वैल्यू कितना होता है, साइन एक्स बाई एक्स का वैल्यू वन। ये यहाँ एक्स है तो यहाँ एक्स होगा तभी वन होता है, अदरवाइज नहीं होता है। तो यहाँ पर साइन एच बाई टू है तो नीचे तो एच है, तो टू से डिवाइड टू से मल्टीप्लाई, आ स्क्वायर है तो स्क्वायर दे दो। समझ में आया है? दो से डिवाइड दो से मल्टीप्लाई क्या है किए हैं फॉर्मूला पर लाने के लिए, क्योंकि यहाँ साइन एक्स है, यहाँ एक्स है तो एक्स है, जब एच बाई टू होगा तो एच बाई टू लाएंगे। नहीं आया अभी भी कोनो दिक्कत तो ला दिए। अब क्या करेंगे, यहाँ पर देखो टू कांस्टेंट है, इसको बाहर रखो और limit h tends to zero को इसके अंदर लिख सकते हैं हम लोग, तो लिखेंगे limit h tends to zero, और देखो साइन एच बाई टू है, साइन एच बाई साइन एच बाई टू और बाई नीचे कितना है? एच बाई टू, स्क्वायर है तो स्क्वायर दे दो, नहीं समझा सब? ए टू बाहर, limit h tends to zero sine h by two by h by two कर दिए, नहीं आया समझ में, आ गया ना। लेकिन इसमें तुम बोलोगे सर दो कहाँ छूट गया, आप तो लिख दिए sine h by two by h by two का होल स्क्वायर, लेकिन तो इसमें एक बटा दो है ना जी, तो एक बटा दो का स्क्वायर कितना है? एक बटा चार, इसको बाहर रखिए, बोलो अरे एक बटा दो है, sine h by two by h by two तो लिखे दिए, इसमें का दो नीचे का बच गया तो दो का स्क्वायर चार, एक बटा चार, एक कांस्टेंट है तो इसको बाहर रखिए। अब बताइए इसका वैल्यू अब कितना, वन, का है वन बता दिए ना, नहीं आया समझ में, मैं झूठ बोल रहा सर, झूठ बोल रहा है समझ जी, यस सर, रोल हिले है तुम लोग, तुम लोग को तो मारना कम चाहिए, दौड़ाना ज़्यादा चाहिए एकदम, चाहे दौड़ा दौड़ा के मारना चाहिए, दौड़ा दौड़ा के मारना चाहिए, ले लेना चाहिए बिहार पुलिस वाला डंडा वही में, ठीक है, आर्मी वाला ना, हरबाहा चाहे गांव में मना पूरा अथी पहना रखा है लोग अथी वाला बैल वाला, वो पहना लेके दौड़ाना चाहिए तुम लोग को, पढ़ नहीं रहा है सब, बोलो।
एच बाई टू है सर, तो फोर तो नहीं है, लेकिन स्क्वायर के कैसे जाएगा, एच बाई टू ही रह जाएगा सर। वहाँ
हाँ यहाँ,
वहाँ वहाँ उसके ऊपर हाँ सर, एच बाई टू है तो स्क्वायर में कीजिएगा तो सर फोर रहेगा तभी ना टू होगा वहाँ पे।
हाँ सर देखिए ना, तब ध्यान से आप देखिए, हम या, यहाँ sine square h by two है, यहाँ एच स्क्वायर है, बोलिए, तो यहाँ पर स्क्वायर यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, तो इसको हम sine h by two by h by h का होल स्क्वायर तो कर ही सकते हैं, क्योंकि इसका स्क्वायर होगा तो फिर ही आ जाएगा, इसका स्क्वायर होगा तो फिर ये वाला आ जाएगा।
उसका स्क्वायर में दो आ जाएगा।
हाँ अरे साइन एच बाई टू का whole square sine square h by two, और फिर एच का स्क्वायर एच स्क्वायर,
सर वहाँ पे हम वो बोल रहे हैं एच बाई टू बोल
कहाँ चार हो जाएगा,
एच बाई सर फोर होगा तभी ना।
कहाँ स्क्वायर हो जाएगा सर,
सर हम बोल रहे थे एच बाई फोर होता तभी ना एच स्क्वायर होता।
यहाँ साफ लोल है सब रे तुम लोग। साइन एच बाई टू का होल स्क्वायर का मतलब तुम लोग क्या समझा, एंगल का square, sine square h by two होता है इसका मतलब, एच स्क्वायर बाई फोर नहीं, हई स्क्वायर यहाँ आता है, इसके एंगल पर स्क्वायर नहीं जाता है वो, समझा बात। देखो देखो ये ध्यान से, तो हई दो हो गया, इसका वैल्यू कितना वन, तो वन, इसका वैल्यू वन हो गया, लेकिन स्क्वायर है तो स्क्वायर, तो वन का स्क्वायर है इंटू वन बाई फोर, तो दो से काटो दो दूनी चार, यानी एक बटा दो, नहीं आ गया। तो यहाँ पर एल एच एल का वैल्यू कितना आ गया दो, यहाँ पर वन बाई टू आ गया, एल एच एल का वैल्यू वन बाई टू आ गया, बोलो। तो यहाँ लेकिन जीरो पर कितना दिया है वन, जीरो पर कितना दिया है वन, तो यहाँ पर देख, दिख सकता है सीधे कि at x equal to zero f of zero कितना है वन, तो यहाँ पर एल एच एल और उसका वैल्यू इक्वल कहाँ रहा है बोलो। तो एल एच एल और आर एच एल का वैल्यू वन बाई टू आएगा, कैसे आएगा, यहाँ प्लस करोगे तो नहीं आ जाएगा। अरे लोल देखो है देखना, यहाँ अगर आर एच एल यहाँ लिखे आर एच एल, तो यहाँ पर प्लस करना पड़ेगा, यहाँ जीरो प्लस करना पड़ेगा, जीरो प्लस एच, बोलो है प्लस एच प्लस एच, तो फिर से वहीं आ गया। देखो एक बाद से क्या दिख, फिर वहीं आएगा कि नहीं आएगा? तो आर एच एल का भी वैल्यू वन बाई टू आएगा, एल एच एल का वन बाई टू आ गया, आर एच एल का भी वैल्यू वन बाई टू आ गया। तो मेरे कहने का मतलब जब एल एच एल का वैल्यू वन बाई टू आ गया तो आर एच एल का भी वैल्यू यहाँ पर क्या आ गया, वन बाई टू ही आएगा, हंड्रेड परसेंट आएगा। तो देखो यहाँ लिख सकते हैं एफ ऑफ जीरो का वैल्यू कितना, जीरो पर एक्स इक्वल टू जीरो पर एफ ऑफ जीरो कितना दिया है, एक्स इक्वल टू जीरो पर एफ जीरो का वैल्यू वन, यानी तो हम लिख सकते हैं कि एल एच एल भी वन बाई टू आएगा, आर एच एल भी वन बाई टू आएगा, but not equal to f of zero, यानी जीरो पर ये फंक्शन कंटिन्यूअस नहीं है। समझ में आया नहीं आया? अरे बोलो क्लियर हुआ? जीरो पर कंटिन्यूअस नहीं है क्योंकि जीरो पर L H L R H L तो इक्वल आ रहा है, लेकिन एफ ऑफ जीरो के इक्वल नहीं आ रहा है, सो ये कंटिन्यूअस नहीं है। कोई दिक्कत? बोलिए लोग, टेस्ट टाइट हुआ था कि नहीं हुआ था ना? तो अब इसका चेक आज करेंगे, कल तो बहुत ज़्यादा टाइम लग गया हमको आने में, इसी की वजह से नहीं चेक कर पाए, आज चेक कर देते हैं।
Negative marking
Yes sir, minus one negative marking, twenty five question, एक question four marks, negative marking minus one test में।
अच्छा वो लड़का बोला कि नहीं?
क्या बोल रहा है कि नहीं हुआ? हाँ निगेटिव मार्किंग हम बोले हैं कि माइनस वन है।
सर लेकिन कॉपी में लिख के बना लेना चाहिए था सर, सीधा पेज में टिक।
हाँ तो कॉपी में बनाइए, अब उस पेज में टिक मारिए, हो गया तो बना के दे दिए। अब उसका आज चेक कर लेते हैं, बता देते हैं आंसर। हो गया। तो यहाँ पर कंटिन्यूअस है क्या? ये नहीं है, कोई दिक्कत? नेक्स्ट क्वेश्चन अब करते हैं हम लोग, ठीक है। देखो बच्चा तीसरा क्वेश्चन, दो क्वेश्चन हो गया ना। तीसरा क्वेश्चन, एक क्वेश्चन है एनसीईआरटी में दिया हुआ है, है? आते आते बकवास तुम्हारा स्टार्ट नहीं सर, दांत दिखाना स्टार्ट करो, लग रहा है क्लोजअप का प्रचार ये जिम्मा ले लिया है, ठीक है, पूरा क्लोजअप की तरफ से बोल दिया है पहला ही कि रणवीर सिंह को हटाइए, अब हमको दीजिए, हम पूरा आपके, आपका पैसा कहते हैं, तुम्हारा तुम प्रचार करेगा तो कोई नहीं देखेगा। क्या आता है देखो <laughs> देखो एफ एक्स इक्वल, तीसरा question, f x equal to के कॉस टू एक्स, देखो f x equal to question दिया है, एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, के कॉस एक्स है, टू एक्स नहीं है, क्या है जी, के कॉस एक्स, ठीक है। और यहाँ दिया है x not equal to pi by two, x not equal to क्या दिया है, पाई बाई टू, और नीचे दिया है यहाँ पर पाई माइनस टू एक्स, क्या दिया है, पाई माइनस टू एक्स। फिर दिया है कि x equal to pi by two पर इसका वैल्यू दिया है थ्री, ठीक है। तो बोल रहा है, सुनो बच्चा लोग ध्यान सुनना, if f x is continuous, if f x is continuous at x equal to pi by two, then find, then find x equal to, uh, find k, then find k, k का वैल्यू निकालना है। यानी इसमें ऑलरेडी क्या गिवन है बच्चा लोग, कंटिन्यूअस है। जब कंटिन्यूअस है तो L H L equal to R H L equal to f of a, fix है। तो देखो इसको बनाएँगे ना हम लोग, तो बनाएँगे तो सबसे पहला बात तो हम यही लिखेंगे क्या, कि since f x is continuous at x equal to, बोलो सब, पाई बाई टू, तो देयरफॉर क्या लिखेंगे, L H L equal to R H L equal to f of pi by two. इतना तो लिखेंगे ना, बताओ, L H L equal to R H L equal to f of pi by two. अब क्या होगा कि अब एल एच एल का वैल्यू निकालते हैं हम लोग, क्या निकालते हैं, एल एच एल। तो लिमिट एक्स टेंड्स टू क्या लिखेंगे, पाई बाई टू माइनस, अरे एक एक को निकालो, आर एच एल निकालने का आवश्यकता नहीं है, क्या से एक एक से मतलब हम एल एच एल एक से वैल्यू निकल जाएगा, तो एल एच एल निकालो, बोलो। तो एल एच एल निकालेंगे तो limit x tends to pi by two पर निकालना है, इसमें पाई बाई टू दिया है, at x equal to pi by two, ना सुना सब, हाँ तो ये बोल रहा है, तो x equal to pi by two पर तो limit x tends to pi by two minus, बोलो समझ में आ रहा है। तो एक्स का value pi by two minus, यहाँ पर क्या लिख दिया एफ एक्स, तो कौन सा फंक्शन सेलेक्ट करेंगे, ऊपर वाला के नीचे वाला, तो लिमिट एक्स टेंड्स टू यहाँ पर क्या लिख देंगे, पाई बाई टू माइनस, तो एक्स का वैल्यू पाई बाई टू उससे जस्ट छोटा, कौन बता रहा है बता दो, एक्स का तो ऊपर वाला बता रहा है ना ही, तो यहाँ लिख दो के कॉस एक्स बाई के cos x by pi minus two x, लिख सकते हैं, कोनो दिक्कत। और फिर एक्स के जगह पर क्या पुट करेंगे, भूल गया सबका जी, put x equal to pi by two minus, देखो अब कह रहा है जीरो माइनस एच, जब पाई बाई टू है तो pi by two minus H ना रे, कहाँ रहता है तुम लोग का दिमाग, छे।
आई देखो एक आया है सब छपरा पढ़ने आया सब, देखो अभी तक नहीं पहुंचा सब, कितना बिजी आदमी होगा सब, घरे बता दिया होगा सब, पापा को मम्मी को बता दिया सब कि हम पढ़ने आए। अब put x equal to pi by two minus h as x tends to pi by two, बताओ अगर x पाई बाई टू के तरफ जाएगा तो h, then h tends to zero होगा ना। अब रख दो वैल्यू, चलो बच्चा इसमें रखते हैं। तो अब क्या लिखेंगे, limit h tends to zero लिखेंगे, क्या लिखेंगे, लिमिट h tends to,
emergency call के लिए।
अरे देखो ध्यान से देखो यहाँ पर तो pi by two minus h हो गया। अब देखो यहाँ पर अब लिखेंगे लिमिट ऑफ क्या, एच टेंड्स टू जीरो लिखेंगे ना जी, limit h tends to zero, h tends to zero हो गया, पाई बाई टू माइनस ना, अब एच टेंड्स टू जीरो लिखेंगे तो limit h tends to zero. अब यहाँ पर है के, तो के लिख दो, कॉस आई एक्स के जगह पर pi by two minus h, अब by pi minus two, I x के जगह पर pi by two minus h, x के जगह पर क्या लिखते हैं, pi by two minus h लिख दिए। अब देखो यहाँ पर लिखेंगे limit h tends to zero. अरे इतना क्वेश्चन प्रैक्टिस करा देंगे ना, अभी तो हम सोच रहे हैं कि वो वाला क्वेश्चन अब, अब तुम लोग का धीरे धीरे नाइट क्लास वाला टाइम आइए रहा है ना, रहा है जी, हाँ तो आइए रहा है, तो उसके बाद तो मारधार एक्शन से भरपूर तो चलबे करेगा क्लास क्या, तो देखो तो वो तो टाइम आइए रहा है, ठीक है, लाइव। <laughs> हाँ देखो limit h tends to zero लिख लो, यहाँ पर के आ cos pi by two minus theta क्या होता है, sine theta, cos pi by two minus h क्या होता है जी, साइन एच। तो यहाँ पर cos pi by two minus h को लिख देंगे साइन एच, इसको क्या लिखेंगे बच्चे लोग, cos pi by two minus h को साइन एच लिख देंगे, लिखेंगे क्योंकि cos pi by two minus theta sine theta होता है। अच्छा अब क्या करेंगे, पाई माइनस, हाई देखो मल्टीप्लाई करो तो two into pi by two, तो टू टू कट जाएगा तो पाई बचेगा, आई minus minus plus two h ना हो जाएगा, तब पाई माइनस पाई कट गया, कट गया, तो इसको लिखेंगे limit h tends to zero, देखो के साइन एच बाई टू एच। अब देखो के बाई टू कॉन्स्टेंट है, बाहर रखो इसको, तो के बाई टू को बाहर रख लो, यहां पर हो गया लिमिट H tends to zero sine h by h, तो इसका वैल्यू कितना, चलाक हो गया सब्जी क्या, तो देखो ये बच्चा लोग क्या आ गया, के बाई टू आई इंटू वन, यानी कितना आ गया के बाई टू। तो देखो यहाँ से क्या पता चल रहा है बच्चा लोग, ए चुप रहो, हाला मत करो, यहाँ से वैल्यू पता चल रहा है, किसका वैल्यू पता चला देखो, देखो यहाँ से क्या पता चला, ध्यान से समझ लो। इसमें आ गया कि अब देखो सिंस क्या इक्वल है, L H L equal to कितना है, F of pi by two के भी तो इक्वल है, नहीं है क्या यहाँ पर, L H L equal to F of pi by two, तो एल एच एल का वैल्यू कितना है के by two, F of pi by two का वैल्यू कितना है पाई, पाई बाई टू अगर एक्स में रखोगे तो F of pi by two three दिया है, कितना दिया है थ्री, तो इक्वल टू थ्री, तो के का वैल्यू कितना हो गया दो गुने तीन छः आ गया, समझ में आ गया। तो इस टाइप का क्वेश्चन आप लोग एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है, समझ के बाद नहीं समझे लोग, मैं झूठ मत बोलिए, बोलो विद्या कसम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप, अरे लुको ना लिखना है यार, का तुम भी मतलब लिख लेना, बाद में हम एथी कर देंगे, तो तुम स्कैन कर लेना एक बार, ठीक है। कुछ क्वेश्चन हम कर देते हैं, आप ग्रुप में वीडियो सब भेज देंगे, फिर से ग्रुप में वीडियो भेज देंगे ना, समझे सब, ग्रुप में वीडियो भेज देंगे, जो नहीं आया वो देख लेगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चा लोग, एक हो गया, बोलो साहब, लग रहा है कि एकदम जिंदा नहीं है तुम लोग, ऐसे लिखो। क्वेश्चन हो गया कई गो, तीन गो, चलो चौथा number question, F x equal to, question में क्या गिवन है देखो, F x equal to given है x square minus two x, x square minus two x minus three, देखो F x equal to x square minus two x minus three, यहाँ पर एक्स प्लस वन, और यहाँ दिया हुआ x not equal to minus one, क्या दिया जी, x not equal to minus one, और यहाँ पर दिया है लेमडा, लेमडा सुना सब, फिर क्या रही x equal to minus one, lambda का मतलब समझा सब, बाहुबली का भाषा, बाहुबली में भाषा नहीं है, निमडा, लिमडा नहीं बोलता वो, लिमडा। देखो बोल रहा है कि अ, सुनो क्वेश्चन में, if F x is continuous at x equal to minus one, इसमें क्या है, अगर F x equal to x equal to minus one पर अगर एफ एक्स कंटिन्यूअस है तो लेमडा का वैल्यू फाइंड कीजिए। अगर कंटिन्यूअस है यानी ऑलरेडी गिवन है, इस क्वेश्चन में ऑलरेडी यहाँ बोल रहा है, क्वेश्चन में देखो, एक क्वेश्चन में तुम लोग लिखोगे ना कि F x is continuous, if F x is continuous at x equal to minus one then find lambda, then find lambda, ये निकालना है हम लोग को, लेमडा का वैल्यू फाइंड करना है अगर कंटिन्यूअस है तो। तो हम लोग लेमडा का वैल्यू बंद करो उसको। तो अब लेमडा का वैल्यू हम लोग को, अ, निकालना है तो सबसे पहले एल एच एल निकालेंगे, आर एच एल निकालेंगे। तो फिक्स है, जब कंटिन्यूअस है तो ये यानी क्या गिवन है बच्चा लोग, इसमें गिवन ऑलरेडी क्या, L H L equal to R H L equal to F of minus one, minus one पर ना निकालना है, तो ये L H L equal to R H L equal to F of minus one, तो ये दोनों को नहीं निकालना है, एक को निकालिए ना, एफ ऑफ माइनस वन के इक्वल कर दीजिए। तो चलिए एल एच एल निकालते हैं बच्चों सब, देखो भाई आर एच एल निकाले, कहेगा सब हमेशा एल एच एल निकालते हैं, चलिए निकालते हैं। तो माइनस वन पर निकालना है तो लिमिट एक्स टेंस टू क्या लिखेंगे, minus one minus, minus one पर निकालना तो माइनस वन माइनस। अच्छा देखो अब x tends to minus one minus और यहाँ पर एफ एक्स, तो कौन सा फंक्शन सिलेक्ट होगा जी, माइनस वन से छोटा, तो कौन बता रहा है, पहला, तो ये वाला फंक्शन सेलेक्ट कर लो। तो क्या लिखेंगे, x square minus two x minus three divided by x plus one, हो गया। अच्छा अब इसको बनाना है तो हम लोग लिखेंगे यहाँ पर put x equal to, put x equal to minus one minus h as x tends to minus one then h tends to zero, तो रख दो लिमिट, अब क्या लिखेंगे, एच टेंड्स टू जीरो। अब एच टेंड्स टू जीरो लिख दिए। अच्छा पहले चाहे फैक्टराइज कर लो ना, इतना लिखने से अच्छा है कि पहले फैक्टराइज कर लो, आसान हो जाएगा। तो फैक्टराइज कर लो, तो limit x tends to minus one minus, तो इसको फैक्टराइज करोगे तो x square minus three x plus x minus three नहीं हो जाएगा, अब भाई एक्स प्लस वन, तो इसको लिखोगे limit x tends to minus one minus, आ x common ले लो तो एक्स माइनस थ्री, अब प्लस वन कॉमन ले लो तो एक्स माइनस थ्री, अब भाई नीचे कितना एक्स प्लस वन, आगे बढ़ाओ तो ये आगे बढ़ाओगे तो कितना आ जाएगा, limit x tends to minus one minus, ठीक है, तो ये आ जाएगा x minus three into x plus one ना, क्या लड़का है सब, यहाँ पर कुछ नहीं है तो वन है, बोलो, तो x minus three into x plus one, नीचे कितना है एक्स प्लस वन, तो एक्स प्लस वन से एक्स प्लस वन कट गया, तो ये आ गया limit x tends to minus one minus, यहाँ पर एक्स माइनस थ्री, नहीं है जी। अब क्या करना, अब इसके बाद तुम डायरेक्ट वन पुट कर दो, चाहे लिखो लैंग्वेज में, अगर मतलब चेक करने वालों को खुश करना है तो लिखो put X equal to minus one minus h as x tends to minus one then h tends to zero, ऐसे लिख दो ना तो माइनस वन डायरेक्ट पुट कर दो, आ जाएगा माइनस फोर आ जाएगा, ठीक है। देखो तो ये लिमिट अब क्या लिखेंगे, एच टेंड्स टू जीरो, अब क्या लिखें, एच टेंड्स टू जीरो, तो limit h tends to zero, अब क्या रख दो एक्स के जगह पर minus one minus h, minus three है तो माइनस थ्री, अब एच के जगह पर जीरो पुट करो तो minus one minus zero minus three, यानी कितना हो गया माइनस फोर, यानी यहाँ आ गया एल एच एल का वैल्यू माइनस फोर। बोलो तो अब देखो एल एच एल किसके इक्वल है, एफ ऑफ माइनस वन के, तो सिंस एल एच एल क्या लिखेंगे बच्चा लोग, since L H L equal to f of minus one, तो L H L equal to minus four, f of minus one कितना दिया है, माइनस वन यहाँ रखोगे तो f of minus one lambda है, तो इक्वल टू लेमडा। लो तो लेमडा का वैल्यू कितना आ गया माइनस फोर। नहीं आया समझ में, किसी को डाउट है, कोई दिक्कत है, प्रॉब्लम, समस्या, कष्ट, परेशानी वगैरह कुछ भी, तो आर एच एल इसमें निकालना पड़ेगा नहीं, अरे एक एक से निकल जाएगा तो सब निकालने का आवश्यकता है। समझ में आ गया, कोई दिक्कत? तो
एग्जाम में एक ही ना निकाल के बनाएँगे।
हाँ सर नहीं, एक ही को निकाल के बना, जैसे बता रहे हैं वैसे बनाइएगा ना, अब दो को कहला निकालिएगा जब आवश्यकता नहीं आता। बोलिए क्या ऐसे बिहार बोर्ड से जो लोग एग्जाम दे रहे हैं उन लोगों को तो ज़्यादा चिंता करने का बात नहीं है इस। कहा है सर continuity से क्वेश्चन दो साल में एक बार आता है, तीन साल में एक बार आता है। <laughs> हाँ ठीक है तो बनाओ, ठीक है बनाओ बच्चा, ही लिखो, लिखो तो यहाँ से लिखो, पहला वाला लिख लो। हाँ बिल्कुल अपलोड तो करबे करेंगे।